परिचय। ये दिवाली का समय है। वानी अपने घर के सामने मोमबत्तियाँ जला रही है। उसके पास तीस मोमबत्तियाँ हैं। वो उन्हें पाँच पंक्तियों में लगाना चाहती है। वो जानना चाहती है कि एक पंक्ति में कितनी मोमबत्तियाँ लगानी चाहिए। वो जल्दी से गणना करती है और प्रत्येक पंक्ति में छह मोमबत्तियाँ लगाने का निश्चय करती है। बच्चों, इस पाठ में हम गुणन तथा भाग के बारे में और अधिक जानेंगे। आओ सीखें। गुणन की क्रियाओं को करना, भाग की क्रियाओं को करना, गुणन। जोड़ को दोहराना गुणन होता है। उदाहरण के लिए, पाँच कुर्सियों के पैरों की कुल संख्या पता करने के लिए हम चार को पाँच बार जोड़ेंगे, क्योंकि प्रत्येक कुर्सी में चार पैर होते हैं। चार जमा चार जमा चार जमा चार जमा चार बराबर बीस। अन्य शब्दों में, संख्या चार में संख्या पाँच का गुणन करने पर बीस प्राप्त होता है। हम इसे इस प्रकार भी लिख सकते हैं कि पाँच गुणा चार बराबर बीस। गुणन के लिए ये चिन्ह लगाते हैं। पहली संख्या पाँच गुणक कहलाती है, दूसरी संख्या चार गुण्य कहलाती है और गुणन का परिणाम गुणनफल कहलाता है। गुणन के गुण। आओ अब हम गुणन के कुछ गुणों के बारे में जानते हैं। इन बिंदुओं को देखें। ये तीन पंक्तियों में हैं। प्रत्येक पंक्ति में पाँच बिंदु हैं। हम बिंदुओं की कुल संख्या कैसे पता लगा सकते हैं? जी हाँ, हम पाँच को तीन बार जोड़ते हैं। दूसरे शब्दों में हम पाँच गुणा तीन का आकलन करते हैं। हम इसे ऐसे लिख सकते हैं, तीन गुणे पाँच जो कि पंद्रह होता है। आओ हम पंद्रह बिंदुओं के विभिन्न विन्यासों को देखते हैं। सभी बिंदुओं को पंद्रह बिंदुओं की एक पंक्ति में लगाया जा सकता है। एक गुणा पंद्रह बराबर पंद्रह। प्रत्येक बिंदु को एक बिंदु की पंद्रह पंक्तियों में लगाया जा सकता है। पंद्रह गुणा एक बराबर पंद्रह। प्रत्येक बिंदु को तीन बिंदुओं की पाँच पंक्तियों में लगाया जा सकता है। पाँच गुणा तीन बराबर पंद्रह। एक गुणा पंद्रह बराबर पंद्रह होता है।
पंद्रह गुणा एक बराबर पंद्रह होता है। पाँच गुणा तीन पंद्रह होता है और तीन गुणा पाँच भी पंद्रह होता है। दो की गुणन सारणी। जब हम गुणन के तथ्यों का स्मरण करते हैं, तब गुणन करना आसान हो जाता है। गुणन के तथ्य गुणन सारणियों में दिए होते हैं। चलो दो की गुणन सारणी से प्रारंभ करते हैं। दो गुणा एक दो होता है। दो गुणा दो चार होता है। दो गुणा तीन छह होता है। दो गुणा चार आठ होता है। दो गुणा पाँच दस होता है। दो गुणा छह बारह होता है। दो गुणा सात चौदह होता है। दो गुणा आठ सोलह होता है। दो गुणा नौ अठारह होता है। दो गुणा दस बीस होता है। तीन से दस तक की गुणन सारणी। आओ, अब हम तीन से दस तक की संख्याओं की गुणन सारणी को जानते हैं। चलो, तीन की सारणी से प्रारंभ करते हैं। अब चार की सारणी, पाँच की सारणी, छह, सात, आठ, नौ तथा दस की सारणियाँ। आओ खेलें। संख्याओं का गुणन करके सही विकल्पों को उठाकर उनके संगत बक्सों में रखें। एक अंक वाली संख्याओं का गुणन। एक फल के कटोरे में छह सेब रखे हैं। इस प्रकार के तेरह कटोरों में कितने सेब होंगे? इसका उत्तर पता लगाने के लिए हमें तेरह का गुणा छह से करना होगा। तेरह को दस जमा तीन के रूप में लिखते हैं। दस और छह का गुणा करते हैं। इसके बाद तीन और छह का गुणा करते हैं। फिर दोनों को जोड़ देते हैं। दस गुणा छह साठ होता है तथा तीन गुणा छह बराबर अट्ठारह होता है। अब साठ और अट्ठारह का जोड़ करने पर अठहत्तर प्राप्त होगा। अतः तेरह कटोरों में अठहत्तर फल रखे होंगे। उदाहरण, पिछहत्तर का छह से गुणा करते हैं। संख्याओं को एक दूसरे के नीचे रखते हैं। पाँच का छह से गुणा करते हैं। पाँच गुणा छह तीस होता है।
छह के नीचे शून्य तथा सात के ऊपर तीन रखते हैं। अब सात का छह से गुणा करते हैं। सात गुणा छह बयालीस होता है। बयालीस और तीन को जोड़ते हैं। सात के नीचे पैंतालीस लिखते हैं। उत्तर चार सौ पचास होता है। भाग के गुण। भाग गुणा का ठीक उल्टा होता है। ये घटाने की प्रक्रिया को दोहराना होता है। आओ, अब हम भाग के बारे में और जानते हैं। इस चित्र को देखें। बगीचे में 24 गमले हैं। अगर माली बगीचे में रखे गमलों को चार पंक्तियों में लगाता है तो बताइए प्रत्येक पंक्ति में कुल कितने गमले होंगे? आइए हम चरणबद्ध तरीके से इसे देखते हैं। प्रत्येक पंक्ति में छह गमले होंगे। आइए देखें कैसे। माली पहली पंक्ति में छह गमले लगाता है। अब उसके पास अट्ठारह गमले बचते हैं। वो दूसरी पंक्ति में छह गमले लगाता है। अब उसके पास बारह गमले बचते हैं। वो तीसरी पंक्ति में छह गमले लगाता है। अब उसके पास छह गमले बचते हैं। वो चौथी पंक्ति में भी छह गमले लगाता है। अब उसके पास कोई भी गमला नहीं बचता है। अन्य शब्दों में 24 घटा छह घटा छह घटा छह घटा छह बराबर शून्य होगा। माली ने 24 गमलों को चार पंक्तियों में बांटा है, जिससे प्रत्येक पंक्ति में छह गमले रखे हैं। हम इस स्थिति को ऐसे लिख सकते हैं। 24 को चार से भाग देने पर छह प्राप्त होता है। ये भाग का चिन्ह है। संख्या 24 भाज्य है, चार भाजक है तथा छह भागफल है। उदाहरण 18 लड़कियों को एक बस में बैठाना है। एक सीट पर दो लड़कियाँ बैठ सकती हैं। तो बताइए कि बस में कम से कम कितनी सीटें होनी चाहिए। चलिए देखते हैं। सबसे पहले तो लड़कियों को दो के समूहों में बांटते हैं। कुल नौ समूह बनते हैं। इसलिए बस में कम से कम नौ सीटें होनी चाहिए। हम उपयुक्त समस्या को इस प्रकार से भी लिख सकते हैं। अट्ठारह भाग दो बराबर नौ। आओ खेलें। संख्याओं का भाग करके सही विकल्पों को उठाकर उनके संगत बक्सों में रखें।
हमने क्या चर्चा की? जोड़ को दोहराना गुणन होता है। गुण्य वो होता है जिसको किसी संख्या से गुणा किया जाए। गुणक गुणन करने वाली संख्या होती है। गुणन का परिणाम गुणनफल कहलाता है। घटाने को दोहराना भाग होता है। भाज्य वो होता है जिसका किसी संख्या से भाग किया जाए। भाजक भाग करने वाली संख्या होती है। भाग का परिणाम भागफल कहलाता है।